Welcome to YouTube channel of Vertex Education DBG. Vertex Education DBG के YouTube channel में आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका एजुकेटर ट्रेनर एहसन खान आपके सामने आज क्लास 10th की वीडियो लेके आया हूं, जो कि डेडिकेटेड है इंग्लिश लिटरेचर पे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं footprints without feet, जो कि क्लास 10th की NCERT के द्वारा प्रिस्क्राइब्ड बुक है। उस किताब का चैप्टर नंबर 4 हम डिस्कस करेंगे आज, उसकी समरी डिस्कस करेंगे आज। काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और जो लोग डिटेक्टिव स्टोरीज यानी जासूसी कहानियों में इंटरेस्ट रखते हैं उनको और भी ज्यादा पसंद आएगी ये स्टोरी, क्योंकि ये स्टोरी रिवॉल्व करती है जासूसों के इर्द गिर्द, स्पाइज, डिटेक्टिव्स के इर्द गिर्द। तो लेकिन इस स्टोरी के समरी के शुरू करने से पहले आपसे एक बात कहना चाहूंगा मैं कि अगर आप इस वीडियो को अपनी फीड में देख रहे हैं, हमारे चैनल पे नए हैं, तो आप हमसे जुड़ जाइए जल्दी से जल्दी। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो अपडेट मिस नहीं कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, जो कि footprints without feet class 10th CBSE boards की प्रिस्क्राइब्ड बुक है, इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर की। इसका हम चैप्टर नंबर 4 उसका समरी डिस्कस करने वाले हैं और चैप्टर का नाम है the midnight visitor. Midnight मतलब होता है आधी रात और विजिटर कहते हैं मिलने वाले को। तो आधी रात को कोई मिलने वाला आता है, उस बंदे के ऊपर, उसके ऊपर ये स्टोरी है, इसीलिए इसका नाम है the midnight visitor. अब इसके जो ऑथर हैं, लेखक हैं, उनका नाम है रॉबर्ट आर्थर जूनियर। जी हाँ, अब ये जो रॉबर्ट आर्थर जूनियर हैं ये एक राइटर थे और एडिटर थे क्राइम फिक्शन और स्पेक्युलेटिव फिक्शन का। स्पेक्युलेट करना मतलब होता है अनुमान लगाना, यानी अनुमान लगा, फिक्शन की ही बात करते हैं तो ज्यादातर ये जासूसी कहानियां, फिक्शन, क्राइम फिक्शन वगैरह लिखते थे, क्राइम से रिलेटेड कहानियां लिखते थे। अब क्राइम से रिलेटेड ये मतलब नहीं कि मतलब हाँ कुछ क्राइम करने की बात, बट हाँ पुलिस चोरों के बीच के कहानियां, डिटेक्टिव्स की कहानियां, एस्पियनाज, जासूसी की कहानियां, वैसी कहानियां लिखते थे Robert Arthur Junior. Now this story the Midnight Visitor tells us that smart looks, thin strong physique are not necessary to become a spy. अब ये जो कहानी है the midnight visitor, इसमें एक अच्छा मैसेज भी है कि जासूस बनने के लिए आपको पतला दुबला होने की जरूरत नहीं, स्मार्ट दिखने की जरूरत नहीं है, स्ट्रॉन्ग यानी मजबूत बदन नहीं होना चाहिए। आप जब जासूस बनते हैं, या हमने ज्यादातर जासूसी की फिल्में अगर देखी हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि जासूस या फिल्म का हीरो जो होता है वो काफी पतला दुबला होता है, स्ट्रांग होता है, अच्छी बॉडी होती है उसकी और स्मार्ट होता है, वो दिमाग का बहुत तेज होता है, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं। लेकिन इस कहानी में इस चीज को इस चीज़ का मैसेज दिया गया, ये बताया गया है कि जासूस बनने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। One needs to have a sharp and intelligent mind in order to become a witty detective. तो एक इंसान को अगर तेज दिमाग और डिसीजन लेने की, जल्दी डिसीजन लेने की क्षमता है, तब वो एक अकलमंद, एक बहुत तेज तर्रार जासूस बन सकता है। यही बात इस कहानी में डिस्कस की गई है। तो चलिए इस कहानी को स्टार्ट करते हैं और इसकी समरी हम जरा पढ़ते हैं यहां पर। The story is about a witty secret agent named Ausable. अब ये कहानी एक ऐसे अकलमंद, एक ऐसे बहुत तेज तर्रार जासूस की है जिसका नाम होता है Ausable. He was with a writer named Fowler throughout the evening, as Fowler was interested in spending time with a secret agent. But when he spends time with Ausable, he realizes that he is exactly the opposite of what he had imagined and that he was a bore. अब यहां पर बात यह होती है स्टार्टिंग में कि दो लोग हैं, एक का नाम ऑजिबल है और एक का नाम है फाउलर, ठीक है। तो ऑजिबल जो है वो एक डिटेक्टिव है, एक जासूस है, और फाउलर एक राइटर है, एक यंग राइटर है जो ऑजिबल से मिलने आया है, शाम उसके साथ बिता रहा है क्योंकि वो कहानी लिख रहा है क्राइम के ऊपर, जासूसी के ऊपर, एस्पियनाज के ऊपर। लेकिन जब वो ऑजिबल से मिलता है तो देखता है कि ऑजिबल वैसा बिल्कुल भी नहीं जैसा उसने कल्पना किया था, क्योंकि फाउलर के हिसाब से एक जासूस पतला दुबला होना चाहिए, तेज तर्रार होना चाहिए, हैंडसम दिखना चाहिए और बहुत ज्यादा खतरनाक और डेयरिंग भी दिखना चाहिए, जबकि ऑजिबल वैसा बिल्कुल भी नहीं था। इसके विपरीत ऑजिबल बहुत ही बोरियत से भरा हुआ था। Ausable then told Fowler that he had been thinking wrong and that soon he would be looking at a report that would change the country's future. अब ऑजिबल के फिजिक की थोड़ा सा बात करूं क्योंकि वो बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। ऑजिबल दिखने में बहुत मोटा था और उसको देख करके कोई ये नहीं कह सकता था कि ये बंदा जासूस है। साथ ही साथ वो रह रहे थे वो लोग आपको फ्रांस में, यानी ऑजिबल फ्रांस में रहता था, 20 साल से फ्रांस में रहता था। लेकिन 20 साल से फ्रांस में रहने के बावजूद ना तो उसकी फ्रेंच अच्छी थी ना उसकी जर्मन अच्छी थी। वो जब भी बात करता था पकड़ में आ जाता था कि हाँ भाई ये बंदा अमेरिका का है, अमेरिकन एक्सेंट में बोलता था। लेकिन ऑजिबल फाउलर को कहता है, वो समझ जाता है ऑजिबल की फाउलर डिसअपॉइंट हो गया है, निराश हो गया है कि भाई ये कैसे मोटे से सीक्रेट एजेंट से मिलने आ गया हूं मैं। तो ऑजिबल उसको समझाता है कि तुम सोच रहे होगे कि तुम किसी गलत आदमी से मिलने आ गए हो या मैं बहुत बेकार आदमी हूं, एजेंट बनने के लायक नहीं हूं, लेकिन तुम ऐसा नहीं सोचो, क्योंकि अब जैसे जैसे वक्त बीत रहा है तो हम एक ऐसे पेपर का इंतजार कर रहे हैं, एक ऐसे डॉक्यूमेंट का इंतजार कर रहे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जो जब मेरे पास आएगा तो तुम देखना कि वो इतिहास को भी बदल देगा, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है वो। तो ये सोच करके तुम इस चीज में एक्साइटमेंट लो कि तुम आज एक बहुत इंपॉर्टेंट डील देखने वाले हो।
Then Ausable takes Fowler to his room and when they enter the room, a guy with a gun named Max was standing in the room. और फिर ऑजेबल फाउलर को लेकर के अपने कमरे में, जो कि छठी मंजिल पर होता है, टॉप फ्लोर पे, वहां लेके जाता है। और वहां जैसे ही ऑजेबल अपना कमरा खोलता है, अंदर आता है, लाइट जलाता है, तो अंदर में एक तीसरा आदमी खड़ा होता है बंदूक लेकर के, और वो काफी खतरनाक लगता है। उसका नाम होता है Max. Now he asked them to be comfortable until the reports about the missiles are in 30 minutes as he has there to steal the reports. अब वो कहता है कि वो उनको कहता है कि ठीक है तुम लोग बैठ जाओ। मैक्स बंदूक की नोक पर उन दोनों को बैठने के लिए कहता है और कहता है कि वो इंतजार करेगा यहाँ पर क्योंकि आने वाले हैं वो रिपोर्ट्स, और रिपोर्ट्स में किसी तरह के मिसाइल की बात हो रही थी। तो ऑजेबल के पास जो रिपोर्ट आने वाली थी उसको मैक्स उसके पास से चुरा करके लेके जाने वाला था और उन दोनों को बंदूक की नोक पर उसने रखा हुआ था। Now this was the first adventure out of many that Fowler had expected when he had thought of meeting a secret agent. अब फाउलर थोड़ा सा एक्साइटेड होता है उस टाइम में, मतलब पूरे शाम उसने पूरी दिन पूरा शाम बिताया था ऑजेबल के साथ, लेकिन अब जाकर के उसको थोड़ा एक्साइटमेंट आ रहा था, एडवेंचर आ रहा था, क्योंकि यहां पर अब बात थोड़ी बहुत खतरनाक हो गई थी। एक बंदा बंदूक लेके खड़ा हुआ था, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, मिसाइल से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स की बात हो रही थी। तो ये बातें अब फाउलर को थोड़ी अच्छी लग रही थी। Now, while they were talking, Ausable started with a story about how a guy had entered from the balcony last month below his room. While this talk was going on, a sudden knock was heard at the door. अब होता क्या है कि ऑजेबल वहां पर एक कहानी शुरू करता है। वो कहता है कि मैक्स से पूछता है कि तुम मेरे कमरे में आए कैसे, किस बालकनी, तुम फिर से मेरे कमरे में बालकनी से आ गए। तो उस बात का मैक्स जवाब देता है कि मैं बालकनी से तो नहीं आया, मेरे पास एक नकली चाबी थी उससे आया। तो ऑजेबल कहता है कि मैं ना रूम होटल के मैनेजमेंट से, होटल के मैनेजर से इस बात की लड़ाई करने वाला हूं कि एक बार फिर कोई बंदा मेरे कमरे में बालकनी से आ गया। और जब ऑजेबल या बाकी लोग सारे देखते तो कमरे में सिर्फ एक खिड़की होती है। तो ऑजेबल समझाता है कि ये जो कमरा है मेरा, जिस कमरे में रह रहा हूं मैं, और बगल वाला एक कमरा, ये पहले एक कमरा हुआ करता था, बीच की दीवार नहीं थी। तो बालकनी उस दूसरे कमरे से है और उस बालकनी का जो एज है, सरफेस है, वो मेरी खिड़की के नीचे तक आता है। इसलिए अब दिक्कत यह है कि यहां पर उस बालकनी से चढ़ के कोई भी मेरे कमरे में आ सकता है। और उसी वक्त जब वो बातें कर ही रहे होते हैं, तो जब ये बात हो रही होती है तो अचानक से दरवाजे पर दस्तक होती है, नॉक होती है। कोई दरवाजे पे होता है जो दरवाजा खटखटा रहा होता है।
Okay. Now Ausable said that it must be police as he wanted them to check on him after some time because he wanted to make the reports that were coming in extra secure. अब जैसे ही दरवाजे पे दस्तक होती है तो ऑजेबल कहता है कि भाई ये जो दरवाजे पर पुलिस है, मैक्स पूछता है कौन है दरवाजे पर, तो ऑजेबल कहता है कि दरवाजे पे पुलिस आई हुई है और पुलिस को ऑजेबल ने ही बुलाया है क्योंकि वो चाहता था उनको सिक्योर करना। वो चाहता था कि ये जो मिसाइल्स की रिपोर्ट आ रही है, जाहिर सी बात है इतनी इंपॉर्टेंट है कि इसके लिए उसको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी चाहिए थी। इसीलिए ऑजेबल ने पहले ही पुलिस को बोल दिया था कि मेरे कमरे में आते ही आ जाना आप लोग। Now Max pointing his gun towards them said that he would be waiting in the balcony and that Ausable should send away the police, otherwise he would shoot them and even take the risk of being caught by the police. अब मैक्स काफी गुस्से में आ जाता है और गुस्से में आने के बाद वो क्या करता है, बालकनी की तरफ जाता है, खिड़की की तरफ जाता है। उसको लगता है नीचे बालकनी है और खिड़की के पास जाकर के वो धमकी देता है ऑजेबल को कि जल्दी से सारे पुलिस वालों को वापस भेज दो, नहीं तो मैं तुम सबको मार दूंगा और जरूरत पड़ी तो पुलिस को भी मार दूंगा। हालांकि अंदर ही अंदर मैक्स बहुत डरता भी रहता है और फिर वो एक टांग बालकनी विंडो के बाहर रखता है। As the door knob is turned, Max jumps out of the window and a loud scream is heard. और जैसे ही दरवाजे का डोर नॉब खुलता है, जो भी कोई बाहर था, पुलिस या कोई भी अंदर आने वाला होता है, तो मैक्स खिड़की से जंप कर जाता है। उसको लगता है कि नीचे बालकनी है, वो बालकनी पर आराम से उतर जाएगा, लेकिन एक लंबी चीख सुनाई देती है खिड़की के बाहर से। The door opens and a waiter comes in and says that he has brought the wine that Mr. Ausable had ordered. दरवाजा खुलने पर कोई पुलिस वुलिस अंदर नहीं आता है, बल्कि होटल का वेटर अंदर आता है। उसके हाथ में शराब की बॉटल और ग्लासेस होते हैं और वो अंदर आकर कहता है मिस्टर ऑजेबल से कि ऑजेबल सर, आपका ये वाइन जो आपने ऑर्डर किया था वो मैं लेकर के आया हूं। He keeps the bottle, tray and glasses on the table and leaves. Fowler is surprised and asks him about the police, to which Ausable replied that there was no police. अब ट्रे रखता है वेटर, बॉटल रखता है, ट्रे रखता है, सब कुछ रख के वेटर चला जाता है। फाउलर बहुत ज्यादा सरप्राइज्ड रहता है, चौंका हुआ रहता है, डरा हुआ भी रहता है, कहता है कि अरे ये तो पुलिस आने वाली थी, कहाँ है पुलिस? तो ऑजेबल कहता है कि अरे कोई पुलिस वुलिस नहीं है। Then Fowler asked what about the person who was waiting in the balcony outside the window, to which Ausable replied that the person would not return and that there was no balcony there. उसके बाद ऑजेबल से फाउलर पूछता है वहां पर कि अरे वो आदमी जो वहां नीचे बालकनी पर वेट कर रहा है उसका क्या, वो तो वहां वेट कर रहा है, अभी आकर के हम सबको अंदर मार देगा। तो ऑजेबल कहता है कि घबराओ नहीं, वो जो नीचे गया है विंडो की तरफ से वो अब ऊपर नहीं आने वाला। क्यों? क्योंकि कोई बालकनी है ही नहीं।
This shows the quick wit of Ausable as he took advantage of the situation and made Max nervous, due to which he jumped out of the window without thinking and looking down. अब यहां पर आपको ऑजिबल का एक बहुत ही चतुर, बहुत ही इंटेलिजेंट दिमाग दिखाया गया है, जिसके जरिए उसने सिचुएशंस का जायजा लिया और उन सिचुएशंस को अपने हिसाब से इस्तेमाल किया। इतना डरा दिया मैक्स को कि मैक्स जैसा स्पाई, मैक्स जैसा जासूस नर्वस हो गया और खिड़की से नीचे बिना झांके, मतलब बिना देखे कि नीचे बालकनी है या नहीं, वो कूद गया खिड़की से बाहर। He had jumped from the top floor of the hotel and would have possibly died. तो छठी मंजिल यानी टॉप फ्लोर से गिरने के बाद शायद वो बेचारा मर ही गया होगा या बुरी तरीके से घायल हो गया होगा। This is how Ausable outwitted Max and saved himself from a very dangerous situation. तो ये आपको यहां दिखाता है कि कैसे ऑजिबल मोटा होने के बावजूद दिमाग की मदद से, अपने अकल की वजह से मैक्स से बच जाता है। मैक्स जो कि बहुत पतला दुबला और शातिर टाइप का स्पाई था। तो यहां पर हम देखते हैं कि किसी भी जासूस को जासूस बनने के लिए जरूरी नहीं कि आपको सिर्फ स्मार्ट हो या आप बहुत ज्यादा अकलमंद हो, सॉरी आप बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो, फिजिक अच्छा हो, आपका बॉडी अच्छी हो, आप दिखने में अच्छे हो, लंबे चौड़े तगड़े हो, ये चीजें उतना मैटर नहीं करती हैं जितना आपका दिमाग। दिमाग जिसका सबसे ज्यादा चलेगा जासूसी के एरिया में सबसे ज्यादा बेहतर और सक्सेसफुल और सेफ वही रहता है। तो इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगली वीडियो में मैं अगले चैप्टर की समरी के साथ आऊंगा। तब तक के लिए thank you so much and have a nice day.